आज हम बनाएंगे कॉल्ड कॉफी, कॉल्ड कॉफी पीने में जितना ये टेस्टी होता है, उतना ही इसे बनाना भी असान है, तो इसे बनाने के लिए मैंने लिया है यहाँ पर, आधा लीटर दूद, हमें कॉफी दो गिलास बनाना है, इसलिए हमने यहाँ पर आधा लीटर दूद लिया है, और ये दूद एकदम ठंडा है, आधा कटोरी चीनी, चीनी आप अपने हिसाब से ले, आपको मीठा जितना पसंद हो, एक हमने कॉफी का छोटा पैकेट लिया है, हमें दो गिलास कॉफी बनाना है, तो हमने यहाँ पर एक पैकेट छोटा वला कॉफी लिया है, एक बड़ी चम्मज, चोको पाउडर, एक कटोरी, आईस क्यूब्स, और गार्निस के लिए हम यूज करेंगे, यह गिसा हुआ चोकलेट, और गार्निस के लिए इसे भी हम यूज करेंगे, चोकलेट सीरप को, तो आईए बनाना इस्टार्ट करते हैं, कॉल्ड कोफी, तो मैंने यहाँ पर मिक्सी जार लिया है, हम इस जार में डालेंगे, यह आईस की, कॉफी, चीनी, चोकलेट पाउडर, दूद, और फिर हम इसे ब्लेंड कर लेंगे, कॉफी को हमने ब्लेंड कर लिया है, आप देख सकते हैं, यह हमारा कितना जाग वाला कॉफी बनके तयार हुआ है, तो हम इसे ग्लास में सर्व करेंगे, तो ग्लास में सर्व करने से पहले हम ग्लास को डेकोरेट कर लेते हैं, तो मैंने यहाँ पर गिलास लिया है और फिर यहाँ पर हमने चोकलेट सीरप लिया है तो गिलास में हम चारो तरब से इस तरह से चोकलेट सीरप को डालते हुए सारा गिलास में लगा लेंगे हम हम इसी प्रोसेस में दूसरा ग्लास भी तैयार कर लेंगे अब हम गिलास में डालेंगे यह कॉफी मैंने कॉफी को ग्लास में सर्व कर लिया है आप देख सकते हैं कॉफी हमारा कितना जहाग वाला बनके तयार हुआ है गार्णिस के लिए हम कॉफी के उपर डालेंगे यह चोकलेट पाउडर फिर हम डालेंगे गीसा हुआ चोकलेट अब यह हमारा टेश्टी डिलीसियस कॉल्ड कॉफी बनके तयार है पीने के लिए अगर आपको हमारी यह रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज इसे लाइक करें हमारे चाइनल को सब्सक्राइब करें हमें कॉमेंट करें थैंक यू